अभी रेसेंटली एक फेस्टिवल गया था दशेरा तुम सबने मनाया होगा देखा होगा बट हमारे एक ऐसा दशेरा हुआ था जिसे कोई नहीं भूलता उस दशेरे में रावन में लगे बम ही नहीं मेरी पूरी कॉलिनी की गळ भी भटी थी वेलकम तो अनदर स्टोरी टाइम तुमने मेरे पिछली स्टोरी टाइम को काफी प्यार दिया था तो मैंने सोचा क्यों नहीं एक और स्टोरी टाइम होज़े तुमारे ले हर बारी मेरे स्टोरी टाइम में होरर नहीं होता और ये स्टोरी टाइम मैं कभी भूलने सकता तो मैं लग रहोगा कि मैं अभी के दशेरे की बात करने वाला हूँ घंटे का दशेरा लोडी वाली फील आ रही थी मुझे लोडी फेस्टिवल रावन की भढ़ने के वाज़ा ही तो देखा कि रावन मैं से बाग जल रही है बम ही नहीं बम स्पीकर पर जला रहे हैं लोग एक सुतली बम नहीं जलाया है नोने बिजली बम whatever you call it हमद गय होगे मुझे सिर्फ गर्मी में आग का सेख मिला छेर मैं बात करने वाल हूँ उस दशेरे की जब हम छोटे-चोटे बच्चे थे निवबे थे निवबे से भी छोटे थे और हमसे मेरा मतलब है मैं और मेरी एस-गृप वाले मेरी कॉल्नी के लोग और हमें चुल थी कि खुद का रावन बनाना है, बच्चे थे थी चुल, तो हम सब बच्चों ने ने मिलके 15 दिन पहले दशेरा के शुरू कर दिया रावन को बनाना, और उसमें हमने सब कुछ ठूस दिया, मतलब ठूस दिया, उसमें हर तरह का पेपर, न्यूस पेपर, ग्ल रावन का मूँ, रशेरा आ गया, रावन खड़ा बिना मुंडी के, तो हमने क्या किया, हमने लिया एक मतका, रावन के सर की देख, हमने एक मतका रख दिया, गोल सा, और उसमें ने चौक से, उसका हमने मूँ चौक से बनाया है, स्माइली बना दिया, अब मैं फ्लैश रावन का मूँ स्केर क्रो जादा लग रहा था मुझे, लेकिन हमने एक चीज़ का बहुत गर्प था है, उसका हमने पूरी कॉलनी में हला बोला था, हमने अपने रावन में बहुत सारे, मनलब सब से ज़्यादा, मनलब हच्छे ज़्यादा बाम डाले थे, वो होते है न हर हमारी गली में, now comes the crazy part, हम बच्चों में किसी को यह नहीं पता था ना किसी नहीं हमें बताया कि बम बांधने भी होते हैं, अब कॉलनी वाले एक खटा हुए गली में रावन खड़ा है, बच्चों का रावन खड़ा हो देखी, मटके वाला रावन, वो मटका नहीं भूलता बताता हो, हमने रावन को आग लगाई, आग पेरों पे लगाई, असर दिमाग पे हुआ, और रावन की पूरी खोपड़ी खुल गई, पहला बम फटे, वो मटका खुल गया, फ्लावर बन गया, वो मटका, इतनी जोड से फटा, कि भगदर मच गई, और रावन के ठीक साम और मैंने सामने देखा था कि सारे बम ने उड़ोड के भाहर हारे, बिकोज अमने बांदे तो देनी और उनको मौका चाहिए था, बम के रावन के पूरजे उड़ के आ रहे था हमारी और उस पे इतना लोड पड़ा कि उस रावन से खड़ा नहीं होई जा रहा था, अमने पिका रखा था जैसे दैसे, फिर पता नहीं एक स्कॉर्फिय वला आया, उसको पता नहीं किस सीज की जल्दी थी क्या प्रेशर था, वो स्पीड में आपनी स्कॉर्फिय लेके उसने रावन उड़ा दिया, गया, और रावन का एक हिस्सा, ऐसे वला क्या बोल रहा हो मैं, एक हिस्सा उसका हवा में उड़के तारों में चिपक गया, अब रावन उपर बिजली की तारों में जूल रहा है ऐसे, और हमारी और भटनी शुरू हो गए, कि बिजली की तार आग ना पकड़ ले, बड़ ऐसा को छुवा नहीं, तो जैसे तैसे रावन को नीचे उतारा, और वो बचा तुकड़ा भी जलाया हमने चुल थी, वह मतला के गालिया, गालिया पढ़ रही थी बड़ मना लिया थे शेरा, उसके बाद मैने खुद का तो रावन कभी नीच बनाया, बड़ कॉलनी के लोग ना आज भी एक्सपेरिमेंट करते हैं, सुनना हो तो कमेंट कर होते हैं, तो जाके वीडियो देखो, सब्सक्राइब करो, लाइक मारो, सब फ्रीका होता है, बला करो, पुन्या मिलेगा, तुम्हारे सारे दशेरे इसे जाएंगे, कमेंट में लिख दे ना तुम्हें होड़ स्टोरी टाइम से ये तो तो टिल टेकर बाई, कीप शेरिंग यह की कि लगब करेंगे nggak अप्सक्राइब तो मैं चैनल सकते करेंग अरेन